हेलो दोस्तों, गुड आफ्टरनून। दोस्तों आप सभी लोगों का Sahani Classes में स्वागत है। दोस्तों ये है MS Excel की वीडियो लेक्चर, जिसमें आज हम लोग देखने वाले हैं वीडियो MS Excel 2016 के मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोग देखेंगे, Exam ओरिएंटेड चीज़ें देखेंगे, ठीक है, जो Exam में चीज़ें पूछी जाती हैं और पूछे जाने के चांसेस होते हैं, ठीक है। चलिए देखिए MS Excel 2016 क्या है। MS Excel MS Excel 2016, ठीक है ना दोस्तों। मैं हाथ से ही लिख रहा हूँ क्योंकि हमारे पास स्टाइलस हमारी गड़बड़ हो गई है, ठीक है। चलिए देखिए, पहले तो हम लोग इसके विंडोज़ के बारे में, इसके फीचर्स को समझ लेते हैं क्या होता है। जैसे अगर हम लोग MS Excel 2016 open करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से विंडो ओपन होके आती है। इसके बाद दोस्तों फिर आप सब लोग इससे परिचित हैं कि ये क्या है, एक टाइटल बार है जहाँ पर लास्ट में इधर कंट्रोल बटन दिया रहता है और इस साइड दोस्तों क्या है, क्विक एक्सेस टूल बार दिया रहता है, है ना। इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, तो सेव है, अंडू है, रीडू है। यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट की बात किया जाए तो यहाँ पर टाइटल बार में ही आपको MS Excel by default अगर आप कोई नाम नहीं देते हैं तो ये लेता है बुक वन के नाम से शो होता है, ठीक है। क्या दिखाएगा, बुक वन। बाय डिफ़ॉल्ट अगर नाम देखा जाए, जैसे M S M S Word में क्या होता है, डॉक्यूमेंट वन होता है और पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन होता है। इसी तरीके से इसमें क्या है, बाय डिफ़ॉल्ट बुक नेम इसका बुक नाम शो करेगा, ठीक है, बुक वन। यहाँ पर इसके बाद फिर क्या है, हम लोग जानते हैं फाइल मेनू आएगा, होम टैब आएगा, है ना, इंसर्ट है, पेज लेआउट है, इसमें फार्मूला, फंक्शन, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो वो सब नहीं देखना है, वो सब हम लोगों ने ऑलरेडी MS Word में पढ़ा रखा है कायदे से, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों क्या है, देखिए ये एक हम छोड़ दे रहे हैं यहाँ पर फार्मूला बार, और ये हमारे सामने कुछ इस तरीके से कॉलम नुमा दिखता है, ये है हमारा कॉलम, ठीक है। इसके बाद ये है दोस्तों रो, और रो और कॉलम जब मिल जाते हैं तो क्या बन जाता है, एक स्प्रेडशीट बन जाता है। इसको ग्रिड लाइन भी बोल सकते हैं। जैसे कॉलम को हम लोग नाम देते हैं A B C D S O आने से चलेगा। जो रो होती है, रो का नाम क्या होता है, तो वन टू थ्री फोर ऐसे ये भी चलता रहेगा, ठीक है ना। ये चीज़ें हो गई। यहाँ पर हम लोग जानते हैं ये जो हमने स्पेस छोड़ रखा है, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारा क्या है, पूरा फा, फार्मूला बार है। ये क्या है, फार्मूला बार है। यहाँ बीच में तीन चीज़ें होती हैं। एक तो होता है कुछ साइन, क्रॉस का साइन आपको दिखेगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। और इसके बाद एक आपको इस तरीके की साइन दिखेगी। एक इसके बाद जो है दोस्तों फंक्शन का साइन दिखता है, है ना, ऐप, और यहाँ पर इस तरीके से रहेगा। तो ये क्या होता है हमारा, ये कैंसिल, कैंसिल करने के लिए होता है, ना कि क्लोज, ठीक है। ये होता है एंटर करने के लिए, फार्मूले को एंटर करने के लिए, और ये होता है हमारा फंक्शन, ठीक है ना, फंक्शन का ऑप्शन होता है इंसर्ट फंक्शन कराने के लिए। इसके बगल में क्या दिखता है हमें, नेम बॉक्स दिखता है। यहाँ पर क्या होगा, नेम बॉक्स, इसको बोलते हैं नेम बॉक्स। इस नेम बॉक्स में क्या होता है, हमें सेल एड्रेस दिखता है। क्या दिखता है, सेल एड्रेस दिखाई देगा, यानी हम लोग किस सेल पे प्रेजेंट में कहाँ पे हम लोग मौजूद हैं, कहाँ पे खड़े हैं, वो सेल एड्रेस हमें यहाँ से दिखता है, ठीक है। और इसके बाद फिर क्या है, इसके और फीचर्स में हम लोग आते हैं तो इसको हम लोग जानते हैं कंट्रोल बटन बोलते हैं। ये क्या होता है, कंट्रोल बटन होता है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों बाय डिफ़ॉल्ट 2016 की अगर बात करते हैं हमें कितने सीट मिलती है, यहाँ पर लोग गलती करते हैं। 2007 में बाय डिफ़ॉल्ट हमें एम एस एक्सेल में तीन सीट दिखती थी, यहाँ पर लिखा रहता था सीट वन, है ना, यहाँ सीट वन रहेगा। बाय डिफ़ॉल्ट कितनी सीट मिलती है 2016 में, तो एक सीट मिलती है, ठीक है, ना कि तीन सीट। यहाँ पर गलतियाँ होती हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ व्यू मोड होता है, यानी एम एस एक्सेल हमारी किस मोड में ओपन रहती है वो चीज़ आपको दिखाई देता है यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ एम एस एक्सेल जो हमारी ओपन होगी, जैसे यहाँ पे मोड रहेगा, एक मिनट, यहाँ पर आपको यहाँ पे ये जो एरिया होता है, यहाँ पर क्या दिक्कत हो गई इसको, चलिए देखिए यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, हमें व्यू मोड दिखता है, ठीक है। यहाँ पर जैसे यहाँ पर रहेगा नॉर्मल व्यू, ठीक है ना, नॉर्मल, नॉर्मल व्यू होता है। एक आएगा दोस्तों यहाँ पर आपका पेज ब्रेक व्यू, ये क्या होगा, पेज ब्रेक व्यू होता है, पेज ब्रेक व्यू। और ये जो थर्ड ऑप्शन है ये है हमारा मान लो पेज लेआउट व्यू, एक होगा क्या, पेज लेआउट व्यू, ठीक है, पेज लेआउट व्यू। यहाँ पर तीन व्यूज़ दिखते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट हमारा एम एस एक्सेल जो ओपन हुआ रहता है वो नॉर्मल व्यू में ओपन रहता है। किसमें ओपन रहता है, तो ये नॉर्मल व्यू में हमारे पास ओपन रहता है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने कुछ कुछ फीचर्स देखा। अब हम लोग आते हैं इसके इम्पोर्टेंट चीज़ पर। फीचर दोस्तों हम लोगों ने देख लिया, फीचर हमें उम्मीद है समझ में आया होगा। अभी आगे फीचर की बात करते हैं। हम लोगों ने अभी विंडोज़ के बारे में देखा कि ये ग्रिड लाइन वगैरह क्या होती है ना। अब इसको हम डिटेल में और बताते हैं कि क्या है ये।
चलिए देखिए, अब देखते हैं दोस्तों कि जो हमारा ये ग्रिड लाइन था इस तरीके से हमें जो सामने दिख रहा था, है ना, इस तरीके से। अब यहाँ पर जब रो और कॉलम दोनों मिलते हैं तो क्या मिला हमारे सामने, एक सेल बनता है। इस सेल को जो है सबसे एक छोटी यूनिट जो होती है, यहाँ पर जो हमने अभी नेम बॉक्स बनाया था, नेम बॉक्स में क्या होता है, सेल एड्रेस दिखता है। ये फार्मूला बार था, ये सेल एड्रेस आपको कहाँ पे दिखता है, तो नेम बॉक्स में दिखता है। और नेम बॉक्स में अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि फर्स्ट सेल का एड्रेस बता दो, फर्स्ट सेल एड्रेस अगर आपसे पूछा जाए तो क्या होगा, ये देखो हम लोग जानते हैं कॉलम को ए बी सी इस तरीके से डिनोट करते हैं और रो को वन टू थ्री से डिनोट करते हैं। तो अगर मैंने जैसे यहाँ पे ए लिखा है तो पहला कॉलम होगा और पहला रो होगा, तो हमारा एड्रेस क्या हो जाएगा, फर्स्ट सेल का एड्रेस ए और वन हो जाता है, ठीक है, ए वन हो जाएगा। अब बात करते हैं कि इसमें कितने रो होते हैं और कितने कॉलम होते हैं हमारे पास Ms Excel 2016 में कितने रो और कितने कॉलम होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन ये पूछा जाता है। फर्स्ट सेल एड्रेस भी पूछा जाता है, फर्स्ट सेल एड्रेस अभी जस्ट पूछा था आपके ए आर ओ में ही, है ना, इसी साल ए आर ओ में पूछा था 2021 में जो पेपर हुआ था मार्च अप्रैल में, उसमें ही पूछा था फर्स्ट सेल एड्रेस क्या होता है, ठीक है। तो फर्स्ट सेल एड्रेस आप लोग जान गए हैं। अब देखो कितने रो होते हैं कितने कॉलम होते हैं, तो रो आप जान लीजिए कि 2016 में कितने रो हैं, तो रो हैं दोस्तों हमारे पास दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो होते हैं। अगर कॉलम की बात करते हैं तो कॉलम हमारे पास कितने होते हैं, तो सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम होता है। अगर बात करते हैं, ये तो 2016 की हो गई ना, ये 2016 की हो गई, 2016 की बात कर रहे हैं हम लोग, है ना, Ms Excel 2016 में हो गई। अगर बात की जाए कि 2007 में कितना था, तो 2007 में रो का कॉलम जो था दोस्तों वो था पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस, पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस। और कॉलम कितनी थी तो 256 थी। ये भी याद रखना है चूँकि पूछ लेगा, 536 है ये, ना कि ऐड है, ठीक है, 536 हुआ करता था, ठीक है। ये बातें समझ गए होंगे। हमने बता दिया कि हमारा बाय डिफ़ॉल्ट किस मोड में ओपन होता है, तो बाय डिफ़ॉल्ट मोड कौन सा रहता है, नॉर्मल व्यू में रहता है, ठीक है। क्विक एक्सेस टूल बार ये सब क्या है उससे हमें मतलब नहीं है, हमें मतलब है कि इसका बाय डिफ़ॉल्ट नाम क्या लेता है Ms Excel, तो बुक वन लेता है, जो हमने बता दिया कि बाय डिफ़ॉल्ट बुक वन नाम लेता है, है ना। ये रो और कॉलम बता दिया। और क्या है यहाँ पर हमने बताया कि आपको बाय डिफ़ॉल्ट नेम है ना, बाय डिफ़ॉल्ट नेम क्या होता है इसका, तो बाय डिफ़ॉल्ट नेम है बुक वन, बुक वन, ठीक है। इसके बाद हमने बताया किस मोड में ओपन रहता है बाय डिफ़ॉल्ट, तो बाय डिफ़ॉल्ट मोड कौन सी व्यू में रहती है, तो नॉर्मल व्यू में रहती है। अगर आपसे पूछा जाए कि M S Excel by default किस मोड में ओपन होती है, तो नॉर्मल व्यू में ओपन रहती है, ठीक है। ये हो गया। अब इसके बाद दोस्तों हम लोग आते हैं नेक्स्ट फीचर्स पर। इसको आप नोट कर लेंगे, उम्मीद है ये समझ में आ जाएगा, है ना। अभी आज फार्मूले वगैरह सब लोग हम सब कुछ हम करा देंगे आज, है ना, इसी में करा देंगे फार्मूला, एक ही वीडियो जाएगी हमारी एम एस एक्सेल की। अब चलिए हम लोग देखते हैं जो कॉलम था, जो कॉलम था हम लोग ऐसे ऐसे करके कॉलम जो बनाए थे, ठीक है, ये कॉलम बनाए थे इस तरीके से, ठीक है ना, और इस तरीके से हम लोगों ने दोस्तों रो बनाया था। अब यहाँ पर जो कॉलम का नाम हम लोग दे रहे थे ए बी सी, है ना, इस तरीके से चल रहा था। तो लास्ट के कॉलम का नाम क्या होता है, लास्ट कॉलम का नाम, ये चूंकि नेम ऑफ कॉलम है, ए बी सी क्या है, नेम ऑफ कॉलम है, तो लास्ट का जो कॉलम आएगा सबसे अंत में वो होता है एक्स एफ डी होता है। क्या होता है, एक्स एफ डी। और जबकि रो कौन सी होती है, तो रो वन है, टू है, थ्री है, इस तरीके से चलता है। तो हम लोग जानते हैं रो कौन सी होती है, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर होती है। तो इन सब दोनों चीज़ों को मिला देते यहाँ पर जो लास्ट का हमारा सेल बने होगा इसका एड्रेस क्या होगा ये पूछा जाता है। तो लास्ट के सेल का एड्रेस क्या निकल के आता है कि एक्स एफ डी दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, ये हमारा एड्रेस हो जाएगा। एक्स एफ डी को यहाँ पे उठा के ला दो, रख दो, तो लास्ट सेल एड्रेस निकल के आ जाएगी, ठीक है। तो अंतिम कॉलम का एड्रेस आपको पता होना चाहिए, एक्स एफ डी होता है, ठीक है, ये हो गया। अब इसमें पूछता है एक चीज़ और, जूम साइज पूछता है कि एम एस एक्सेल में बाय डिफ़ॉल्ट जूम साइज कितना होता है। तो एम एस एक्सेल में बाय डिफ़ॉल्ट दोस्तों जूम साइज जो होता है वो हंड्रेड होता है, है ना। बाय डिफ़ॉल्ट जूम साइज कितना होगा तो हंड्रेड होगा। और मिनिमम कितना होता है, दस परसेंट होता है, मैक्सिमम कितना होता है, फोर हंड्रेड होता है। ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं, है ना। देखिए हम लोग जूम साइज़ की अगर बात करते हैं तो जूम साइज़ जो होगा वो होगा टेन परसेंट मिनिमम होता है और मैक्सिमम कितना होता है, फोर हंड्रेड होता है, फोर हंड्रेड परसेंट। और बाय डिफ़ॉल्ट की अगर बात करते हैं तो हंड्रेड परसेंट बाय डिफ़ॉल्ट होता है, ठीक है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। सबसे छोटी स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होती है अगर स्प्रेडशीट की, तो होती है सेल। सेल सबसे छोटी इकाई है किस चीज़ का, हम लोग स्प्रेडशीट की बात करते हैं तो बेसिक यूनिट होती है। सेल क्या होती है, तो बेसिक यूनिट होती है।
ठीक है ना। तो ये होता है सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट यही है। और एक चीज़ जान लो कि जो रो होता है, रो को हम किस नाम से जानते हैं, तो रो को हम लोग जो है बोलते हैं टपल के नाम से जानते हैं, कॉलम को एट्रीब्यूट कहा जाता है। एक चीज़ और इसका नाम है, पूछा भी गया है कि रो का जो होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टप्पल बोलते हैं। जो ये रो होती है, ठीक है, रो जो होता है दोस्तों, रो को हम लोग टपल बोलते हैं, रो को टपल बोलते हैं, टपल। और जो कॉलम होता है, कॉलम को एट्रीब्यूट कहते हैं, ठीक है ना, एट्रीब्यूट, ये भी नाम याद रखना है। कॉलम को हम लोग किस नाम से जानते हैं, एट्रीब्यूट के नाम से जानते हैं, रो को टपल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट सीट कितना मिलता है हमने ऑलरेडी बता दिया है, उसको बताने की हमें नहीं लगता कि वो आपको फिर से ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, उसको आप याद रखे रहिएगा। जूम साइज हमने बता दिया क्या होता है, मैक्सिमम कॉलम कितने होते हैं, मैक्सिमम जो है हमारे पास रो कितने होते हैं, ये हो गया। अब देखो सेल हमने बताया, तो सेल के बाद आप समझ लो कि सीट क्या होती है। तो सीट क्या होती है, मैं जो अगर आपसे पूछा जाए सीट क्या है, तो multiple collection, collection of multiple cells, collection of, हम बोलते हैं कि मल्टीपल सेल के कलेक्शन को क्या बोलते हैं हम लोग, शीट बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये कर लीजिए कि collection of, collection of multiple cells, यानी बहुत सारे सेल के समूह को ही हम लोग क्या बोलते हैं, सीट बोलते हैं, ठीक है ना। बहुत सारे सेल के समूह को सीट बोला जाता है। लेकिन अगर बात करते हैं कि हम लोग किसकी, अगर बात करें हम लोग वर्कबुक की, तो वर्कबुक क्या होता है, वर्कबुक, तो वर्कबुक होता है कलेक्शन ऑफ मल्टीपल सीट, यानी कि ये जो कई सारे सीट मिल जाएंगे, बहुत सारे सीट मिलकर क्या बना देते हैं, वर्कबुक बनाते हैं। तो ये हो जाता है कलेक्शन ऑफ मल्टीपल सीट्स, ठीक है, ये होता है हमारा क्या, वर्कबुक। अगर आपसे पूछा जाए कि वर्क स्पेस क्या होता है, तो वर्क स्पेस भी आप जान लीजिए कि वर्क स्पेस किसको बोलते हैं। तो वर्क स्पेस होता है वर्क स्पेस, वर्क स्पेस अगर बात की जाए तो multiple collection of workbook, workbook के कलेक्शन को बोलते हैं स्पेस, ठीक है, collection of multiple worksheet, multiple वर्कशीट, ठीक है, वर्कबुक। तो कलेक्शन ऑफ मल्टीपल वर्कबुक, ये जो वर्कबुक है इसी के कलेक्शन को हम लोग बोलते हैं क्या, वर्क स्पेस बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका, इसको भी आप लोग नोट कर लेना है ना, पॉज करके वीडियोस भी रोक के भी आप इसको नोट कर सकते हैं। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, सॉरी क्वेश्चन कर रहे हैं, बाकी कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं। चलिए देखिए सेल डाटा को एडिट करने का शॉर्टकट की क्या होता है। अगर जो हम लोगों ने मान लो ये हमारा सेल है, है ना, यहाँ जो सेल है इसमें हमने कुछ फीड कर दिया, बहुत सारे सेल होते हैं, मान लो हमने इसमें टाइप कर दिया आ, किसी का नाम ही मान लो हमने कहा सुनील नाम किसी का रख लेते हैं, सुनील, ठीक है। अब हम यहाँ पर टाइप करने के बाद हम दूसरे सेल में एंटर कर गए हैं, हम चाहते हैं यार ये सुनील नाम नहीं था, यहाँ पर मान लो किसी और का नाम था, इसको हम एडिट करना चाहते हैं। तो एडिट करोगे डायरेक्टली हम लोग इसमें आके एडिट नहीं कर सकते हैं, करना क्या पड़ेगा, या तो आप इस सेल में आने के बाद राइट साइड का जो माउस होता है उसके बटन को दो बार डबल क्लिक करोगे तब ये जो है एडिटिंग मोड में ओपन होगा, या फिर हम लोग जो फंक्शन की होती है कीबोर्ड में F2 उसको प्रेस करेंगे तब जाके एडिट होती है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि सेल डेटा को एडिट करने का शॉर्टकट की क्या है, सेल डेटा को सेल डेटा को एडिट करने का हमारे पास शॉर्टकट की और क्या कितने मेथड हैं, तो एडिट करने के लिए हमारे पास शॉर्टकट की होता है दोस्तों F2 या फिर डबल क्लिक, ठीक है। क्या करेंगे, या फिर डबल क्लिक कर देंगे तभी भी क्या होगा, वो हमारा एडिटिंग मोड में ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो डबल क्लिक करना है या फिर क्या करना है, F2 press कर देना है। अब फर्स्ट सेल पे अगर मान लो हम लोग जो बहुत सारे सेल होते हैं पता ही है, है ना, बहुत सारे सेल होते हैं, बहुत सारे रो हैं, हम यहाँ पे खड़े हैं, हम चाहते हैं हम फर्स्ट सेल में चले आएँ, कहाँ पे चले आएँ, यहाँ से जंप करके यहाँ पे चले आएँ। इसके लिए कौन सी शॉर्टकट की होगी, यानी हमें फर्स्ट सेल में जाना है तो फर्स्ट सेल में जाने का शॉर्टकट की जो होता है वो होता है दोस्तों control plus home button. Control plus home button press करेंगे तो कहाँ पर पहुँच जाएंगे, फर्स्ट सेल में पहुँच जाएंगे। शॉर्टकट की क्या होती है, फर्स्ट सेल में जाने का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस होम। तो यहाँ पे हमने कहा कि फर्स्ट सेल में हमें जाना, कहाँ जाना है, फर्स्ट सेल में अगर आपको जाना है, आप मान लीजिए बहुत आगे निकल गए हैं काम करते करते, आप सोच रहे हैं कि हम चले जाएं कहाँ पर, फर्स्ट सेल में, तो आपको क्या करना पड़ेगा, सी टी आर एल, ठीक है, C T R L plus home button press करेंगे तो आप क्या होगा, सीट के पहले वाले सेल में पहुंच जाएंगे, ठीक है ना। अगर आपको लास्ट सेल में जाना है तो कंट्रोल के साथ में राइट एरो प्रेस करना पड़ेगा, कंट्रोल के साथ में क्या करना पड़ेगा, राइट एरो। तो इसको मैं रफ करता हूँ, है ना, अगर मुझे कहाँ जाना है, लास्ट सेल में जाना है, ठीक है, अगर मुझे जाना है लास्ट सेल में जाना है तो क्या करेंगे हम लोग दोस्तों, हम लोग करेंगे सी टी आर एल, ठीक है, प्लस राइट एरो की। राइट एरो की क्या होती है आपको पता होना चाहिए। कीबोर्ड में हम लोग जानते हैं इस तरीके से जो नंबर बटन होता है जहाँ पर वन टू थ्री फोर लिखा रहता है, इस उसी में रहता है। यहाँ पे इस तरीके से एरो बने रहते हैं ना, ऊपर नीचे, ठीक है। तो ये वाली जो बटन है इसको कंट्रोल के साथ प्रेस कर देंगे तो आप लास्ट वाले सेल में पहुँच जाएंगे, है ना, लास्ट वाले सेल में आप पहुँच जाएंगे, तो ये हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या होता है कि लास्ट सेल एड्रेस हमने ऑलरेडी बता दिया। आप चलो देखो व्यू टैब जो होती है, व्यू टैब हमारे हर चैप्टर में इम्पॉर्टेंट ही है। यहाँ पर भी देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट मिल जाए तो हम लोग देखते हैं कि अगर आपसे पूछा जाए कि हेडर एंड फुटर के साथ जो हम लोगों ने देखा था स्टार्टिंग में, जब हमने बताया आपको किस मोड में ओपन रहती है हमारी जो ओपन होती है एक्सेल सीट, तो नॉर्मल व्यू में ओपन होता है, ठीक है। तो व्यू टैब में जो व्यू ऑप्शन है, व्यू टैब के अंदर, व्यू टैब के अंदर, व्यू टैब, इस टैब के अंदर जो व्यू का ऑप्शन है, कौन कौन सा ऑप्शन है देखो, वर्कबुक व्यू है, कितने व्यू का ऑप्शन है ये भी पूछा जा सकता है कि व्यू टैब के अंदर कितने कितने व्यू के ऑप्शन हैं। तो एक होता है workbook view, workbook view. इसके बाद दूसरा क्या है, दूसरा है आपका नॉर्मल व्यू, ठीक है, नॉर्मल व्यू। तीसरा क्या है, तीसरा इसमें है page break view, page break view, ठीक है। चौथा जो है इसमें है custom view, custom custom view, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर है, अगर आपसे पूछा जाए कि हेडर और फुटर के साथ में कौन सा व्यू होता है, यानी कि पेज लेआउट जो व्यू होता है, पेज लेआउट व्यू एक और है यहाँ पर, page layout view, page layout view, ये जो है ना, ये जब भी, भी ओपन होता है ये आपको हेडर और फुटर के साथ में ओपन होता है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हेडर और फुटर के साथ में ओपन कौन होता है, तो पेज लेआउट व्यू जो होता है ओपन होता है, ठीक है। तो आज दोस्तों क्या है कि हम बोर्ड पर नहीं पढ़ा रहे हैं, है ना, ऐसे ही स्क्रीन पर ही पढ़ा रहे हैं, बट बोर्ड पे हम नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर जो भी रहेगी वो बोर्ड पर ही रहेगी, ठीक है।
तो ये हो गया दोस्तों। अब देखो इसके बाद हम बात कर रहे हैं होम टैब में आते हैं। होम टैब में देखते हैं क्या-क्या चीज़ें हमारे पास अवेलेबल हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सबको ये बातें समझ में आ रही होगी, ठीक है। चलिए देखिए होम टैब दोस्तों, हम लोग जानते हैं होम टैब में क्या-क्या होता है। ये मान लो होम का टैब है, यहाँ पर हमें पता है कि हम लोग जानते हैं क्लिप बोर्ड होता है, ठीक है। क्या होता है, क्लिप बोर्ड होता है, पूरा नहीं लिखेंगे। इसके बाद क्या है, फॉन्ट ब्लॉक आता है, है ना, फॉन्ट्स ब्लॉक आता है। इसके बाद क्या होता है, अलाइनमेंट का ऑप्शन आता है, है ना, अलाइनमेंट हम इस अलाइनमेंट में ही बताने वाले हैं, बाकी आप एम एस वर्ड में पढ़ सकते हैं और क्या-क्या चीज़ें होती हैं। अलाइनमेंट के अंदर आप देखते हैं मर्ज एंड सेंटर का ऑप्शन आता है, ठीक है। अलाइनमेंट के अंदर ही मर्ज एंड सेंटर का ऑप्शन आएगा और वहीं पर आपको दिखता है क्या, वर्ड रैप टेक्स्ट का ऑप्शन आता है। तो यहीं पर इसके जस्ट आसपास में देखोगे तो आपको मिलेगा क्या चीज़, अलाइनमेंट में मर्ज एंड सेंटर मिलेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर क्या है, मर्ज एंड सेंटर, और क्या दिखने वाला है, वर्ड रैप, रैप टेक्स्ट बोलते हैं इसको, रैप टेक्स्ट। ये रैप टेक्स्ट जो है, रैप टेक्स्ट। अब यहाँ पर एक होता है अलाइनमेंट में अगर बात करें कि वर्टिकली कितने टाइप से हम लोग अलाइन कर सकते हैं, वो सब भी इसी में आएगा। तो यहाँ पर हम लिखते हैं, यहाँ पर अगर हम अलाइन करना चाहते हैं वर्टिकल रूप से तो कितने तरीके से होगा वर्टिकल। और अगर बात करें हॉरिजॉन्टल, हम कितना अलाइन करना चाहते हैं हॉरिजॉन्टल रूप से तो क्या होगा। तो ध्यान देना है कि अगर हम वर्टिकली किसी भी एक आइटम जो हम लोगों ने कंटेंट हम लोगों ने फीड किया है सेल के अंदर, यहाँ जो ये सेल है इस सेल के अंदर सपोज करिए हम कुछ ने हम लोगों ने कुछ फीड किया है, ठीक है। यहाँ पर ये मान लो ये कुछ हमने फीड किया है, लिखा है, मैं चाहता हूँ इसको वर्टिकली अलाइन करना चाहते हैं। सपोज करो हम इसको यहाँ टॉप पे लाना चाहते हैं तो इसको टॉप पे भी ले जा सकते हैं। अगर इसको मिडिल में रखना चाहते हैं तो मिडिल में भी रख सकते हैं, और इसको अगर हम बॉटम पे ले जाना चाहते हैं तो यहाँ भी रख सकते हैं। तो वर्टिकली भी तीन तरीके से अलाइन होगा, टॉप होगा, मिडिल होगा और बॉटम होगा, ठीक है। अगर हॉरिजॉन्टली अगर हम अलाइन करना चाहते हैं तो भी ये क्या होगा, तीन तरीके से ही होगा। कैसे होगा, हॉरिजॉन्टली अगर करोगे तभी भी टॉप होगा, मिडिल होगा और बॉटम ही होता है।
तो तीन तरीके से हम लोग अलाइनमेंट करते हैं। मर्ज एंड सेंटर क्या होता है कि मान लो हम दो या दो से अधिक सेल को क्या करेंगे, मर्ज करके एक सेल में कन्वर्ट करते हैं, तो उसको बोलते हैं merge and centre. Wrap text क्या होता है, इसको आप समझिए, पूछा जाता है और हमने तो रखा भी था, जो अभी टेस्ट हमने करवाया था प्रैक्टिस सेट, उसमें भी हमने रैप टेक्स्ट के बारे में बताया था, ठीक है। अब देखो रैप टेक्स्ट की अगर बात करते हैं तो रैप टेक्स्ट क्या होता है, जैसे मान लो एक सेल है और सेल के अंदर मैं कोई चीज़ फीड कर रहा हूँ, है ना। मान लीजिए ऐसे हम करते हैं, ये हमारा एक सेल है, ठीक है। इस सेल के अंदर मैं कुछ फीड कर रहा हूँ, यहाँ पर ये दो तीन सेल हमने बना दिया। मैं लिखता हूँ अपना नाम सचिन कुमार, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा सचिन और कुमार लिख रहे हैं, तो कुमार क्या है, एक इस सेल को क्रॉस करके दूसरे सेल में चला गया। क्या हुआ, इस सेल को क्रॉस करके दूसरे सेल में जा रहा है कि नहीं जा रहा है। तो हम क्या चाहते हैं कि ये पूरा का पूरा नाम एक ही सेल में क्या हो, एडजस्ट हो जाए। तो ये क्या होगा, जैसे ही रैप टेक्स्ट करेंगे इसको सेलेक्ट करके, तो ये क्या होगा, सचिन कुमार एक ही सेल में ऐसे एडजस्ट हो जाएगा। है, कैसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, सचिन और कुमार, ठीक है। इस तरीके से एडजस्ट हो जाएगा ये, जब रैप टेक्स्ट करेंगे तब रैप टेक्स्ट, ठीक है। तो ये होता है। तो बातें समझ में आ गया होगा, है ना। क्वेश्चन ये सब पूछे जाते हैं। अब हम लोग बात करते हैं, अगर हम लोग नेक्स्ट देखिए दोस्तों, परसेंटेज आप फार्मूले पाते हैं, परसेंटेज स्टाइल में दिखाना, उसका शॉर्टकट की आप जान लीजिए, परसेंटेज में कंट्रोल शिफ्ट प्लस परसेंटेज होता है वो, और कुछ नहीं, ठीक है। अब हम लोग आते हैं दोस्तों फार्मूले पर। अभी इसमें जितने शॉर्टकट की हैं दोस्तों, हम लोग एक अलग वीडियो बनाएंगे जिसमें एम एस वर्ड और एक्सेल और प्लस एक्सेल के अलावा पावर पॉइंट सबका एक हम लोग शॉर्टकट की का एक स्पेशल वीडियो रहेगी, उसमें सारे शॉर्टकट की को हम लोग एडजस्ट कर देंगे, ठीक है। जैसे अभी हाइड करना होगा हमें कोई कॉलम, कोई रो, वो सब हाइड करने के जो शॉर्टकट की होते हैं वो सारे कीज हम वहाँ पे बता देंगे, ठीक है। फार्मूले देखते हैं, चलिए देखिए फार्मूले की अगर बात करते हैं, अगर सपोज करो हमने कहा इंपॉर्टेंट फार्मूले ले रहे हैं, यहाँ पर इंपॉर्टेंट फार्मूले जैसे अगर आपसे क्वेश्चन देता है सीलिंग का, ये क्वेश्चन पिछली बार पूछा था, मान लीजिए इक्वल टू, चूँकि फार्मूला स्टार्ट होता है इक्वल से, एक्सेल में कोई भी फार्मूला हमारा इक्वल साइन से ही स्टार्ट होता है, हम लोग लिखेंगे सीलिंग, ठीक है, ऐसे हमने लिखा सीलिंग और इसके बाद ब्रैकेट में लगा दिया आ, जो पिछली बार का क्वेश्चन था तेईस और कामा लगा था पाँच, ये ए आर ओ में पूछा गया था, है ना, इसी साल। अब ये इसका आंसर क्या आपको निकल के आएगा, ये पूछा था, जैसे ऑप्शन दे दिया वन टू और थ्री और फोर, ठीक है, यहाँ दिया था ट्वेंटी, ये हो जाएगा थर्टी, ठीक है, ये ट्वेंटी फाइव और मान लो नन हो जाए, यहाँ पे लास्ट वाला नन हो। ये पूछा था इसका आउटपुट क्या होगा, ठीक है ना, इसका आउटपुट आपको बताना था। अब देखिए इसको सॉल्व हम लोग कैसे करते हैं। यहाँ पर आंसर क्या आएगा दोस्तों, देखो सीलिंग है और सीलिंग को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं। ये हमारे सामने ऑप्शन है, ट्वेंटी है, थर्टी है, ट्वेंटी फाइव है और नन है, ठीक है। अब ये कैसे आंसर आएगा इसको समझना है कि सीलिंग का फार्मूला हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलिए देखिए हम इसको रफ कर देते हैं ऑप्शन को, तब फिर बात समझ में आएगी। देखो सीलिंग का मतलब होता है ऊपर यानी छत, ठीक है। यहाँ पर जो आपको डिजिट दिया है, ये जो ट्वेंटी थ्री दिया है और ये जो आपको दे रखा है फाइव, जब सीलिंग का क्वेश्चन होगा तो फाइव को फाइव के टेबल में हम लोग लेते हैं इसके जस्ट ऊपर वाली चीज़, जो यहाँ पर ट्वेंटी थ्री है इसके जस्ट ऊपर की चीज़ें लेते हैं। जैसे ट्वेंटी थ्री है ना, फाइव का टेबल ऐसा पढ़ो जो ट्वेंटी थ्री से जस्ट ऊपर हो, है ना। तो पाँच का अगर हम मल्टीप्लाई कराते हैं तो पाँच पच्चीस पच्चीस आता है, ये तेईस से ज़्यादा भी है, है कि नहीं, पाँच पच्चीस पच्चीस यानी तेईस से ज़्यादा है कि नहीं है, बिल्कुल है। तो हमारा सीलिंग का आंसर क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर फ्लोर का कॉन्सेप्ट होगा, अभी जस्ट फ्लोर भी हम बताएंगे फ्लोर क्या होता है। मान लो ये तो आप समझ गए होंगे सीलिंग में क्या होगा, और क्वेश्चन इसी का लेते हैं, सीलिंग में और ले लेते हैं, एक सिंपल क्वेश्चन ही था अभी तो। मान लो आपने इसका समझ लिया, इसका आंसर क्या था, इसका आंसर आया ट्वेंटी फाइव, ठीक है, इसका आंसर आ गया ट्वेंटी फाइव। अगर मान लो हमने कहा सीलिंग में यहीं पे देता आपको ऐसे लिख के एक सौ चौवालीस या पैंतालीस, और यहाँ पर आपको दे दी मान ले बारह, ठीक है, है ना, चौवालीस की जगह पे यहाँ पे हम लोग तिरालीस कर लेते हैं, इसको हम लोग बना देते हैं तिरालीस, है ना। अब बताइए अगर आपसे पूछता है इसकी सीलिंग का है, इसका फार्मूला आपको बताओ, एक सौ तिरालीस है और कामा है बारह, इसका आंसर क्या आएगा, तो आंसर आपको पता चलेगा कि बारह के टेबल में इतनी बार पढ़ो कि एक सौ तिरालीस से ज़्यादा हो लेकिन कम नहीं होना चाहिए, और जो टेबल में इसके आए तो बारह का हम लोग पहाड़ा पढ़ते हैं तो बारह बार जाएगा तो बारह बारह में एक सौ चौवालीस होता है, ठीक है। तो एक सौ चौवालीस हमारा सीलिंग का आंसर हो जाएगा इसमें, क्योंकि ये तिरालीस है, इसके जस्ट ऊपर बारह के टेबल में आ भी रहा है एक सौ चौवालीस, यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये अब सीलिंग आप समझ गए होंगे, इससे ज़्यादा ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं है।
अब फ्लोर की बात करते हैं कि फ्लोर देखो क्या है। अगर लिखा है मान लो इक्वल साइन फ्लोर, अब ब्रैकेट में आपको वही क्वेश्चन लेते हैं, मान लो 23 दिया है कामा 5 दिया है, ठीक है। तो सीलिंग का मतलब होता था ऊपर, फ्लोर का मतलब क्या हो जाएगा नीचे, है ना। तो यहाँ पर फ्लोर में हम लोग क्या करेंगे कि पाँच का टेबल पढ़ेंगे, पाँच का पहाड़ा पढ़ेंगे, इतनी बार जो तेईस से कम हो उससे ऊपर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। उसके एकदम पास में होना चाहिए लेकिन उसके ऊपर नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा कम भी नहीं होना चाहिए। तो हम देखते हैं क्या कि पाँच के टेबल में अगर हम लोग पहाड़ा इसका टेबल काउंट करते हैं तो पाँच का हम लोग चार बार टेबल पढ़ते हैं, जो इसके जस्ट नियरेस्ट आएगा क्या आएगा, ट्वेंटी आएगा। तो पाँच चौके बीस हमारा क्या होगा, फ्लोर का आंसर हो जाएगा। चूँकि फ्लोर मतलब नीचे की चीज़ें लेते हैं और सीलिंग में क्या लेते थे, जस्ट ऊपर वाला लेते थे, ठीक है। तो इन दोनों में यही डिफरेंस है। अगर जस्ट वही वाला क्वेश्चन लेते हैं, मान लो हमने कहा कि एक सौ चौवालीस है, ठीक है ना, मान लीजिए क्या लेते हैं फ्लोर में एक सौ बीस रख लेते हैं, ठीक है, एक सौ बीस रखते हैं। इसको साफ करने के बाद रखता हूँ क्वेश्चन। ये वाला आप समझ गए ना दोस्तों, ये वाला तो आपने आंसर इसका समझ लिया, इसको रफ कर देता हूँ। चलिए यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, मान लीजिए मैंने यहाँ पे कर दिया एक सौ बारह, यहाँ पे हम करते हैं एक सौ बारह और कामा लगा दिया, यहाँ पे लगा दिया है बारह, ठीक है। अब बताइए इसका आंसर क्या होगा फ्लोर का। अब फ्लोर में चलेंगे तो बारह का टेबल ऐसा पढ़ेंगे जो एक सौ बारह से ज़्यादा ना हो, उससे कम होना चाहिए लेकिन बहुत पास में होना चाहिए, ठीक है। तो बारह का मल् अगर हम लोग टेबल पढ़ते हैं तो हम लोग जानते हैं बारह में अगर नाइन टाइम पढ़ेंगे, बारह धाम एक सौ बीस यानी ज़्यादा हो जा रहा है, नाइन टाइम पढ़ते तो क्या होता है, इसके जस्ट पास में आएगा एक सौ आठ आएगा, ठीक है। तो फ्लोर में कितने हो जाएंगे, ये एक सौ आठ हो जाएगा, एकदम पास में भी है, बहुत कम नहीं होना चाहिए, एकदम पास में, एकदम नियरेस्ट, ठीक है। तो फ्लोर है इसलिए हम लोग एक सौ बारह के नीचे वाला ले रहे हैं। अगर ये होता कौन सा कॉन्सेप्ट सीलिंग का होता तो बारह से ज़्यादा लेते हम लोग, क्या होता बारह दहाम एक सौ बीस यानी एक सौ बीस तब आंसर होता, ठीक है। तो ये हो गया।
इसके बाद हम लोग देखते हैं मान लो पावर का फंक्शन, ठीक है, पावर का इक्वल साइन लगाया है। अब पावर फार्मूले हम बात कर रहे हैं, पावर यहाँ पे लिखेगा पावर और इसके बाद ब्रैकेट में दे देगा आपको 25 कामा दो। इसका फार्मूला आंसर क्या होगा, पावर का मतलब ही आपको समझ में आना चाहिए कि इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। इसको अगर हम लोग सॉल्व करते हैं तो क्या होगा, 25 के घात दो, यानी इसका आंसर क्या आएगा, 625 आ जाएगा, ठीक है। सेम बातें अगर हम लोग बात करते हैं पावर में, यहाँ पर अगर लिखा है इक्वल टू पावर, ब्रैकेट में 11 लिखा है, ठीक है, और इसके बाद कामा लगा के आपको दे दिया तीन। इसका मतलब क्या है, आप जानते हैं कि ग्यारह के घात तीन हमें निकालना है, यानी तेरह सौ इकतीस ये हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ है, है ना। पावर भी आपने समझ लिया, ज़्यादा नहीं, बस इतना समझना है कि एग्जाम में कर लो, ठीक है। तो ये सारे फार्मूले हैं, ठीक है। पावर भी हमने बता दिया, सीलिंग हो गई, फ्लोर हो गई, ठीक है। और अब आगे देखते हैं राउंड फंक्शन देखते हैं दोस्तों। राउंड फंक्शन, राउंड को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं, चलिए देखिए राउंड का क्वेश्चन लेते हैं, इंपॉर्टेंट है। लिखेगा राउंड, ब्रैकेट में आपको दे देगा एक सौ मान लो बीस कामा दिया है फोर्टी, ये बीच में कामा है, ठीक है, ये कामा लगा है फोर्टी, कामा नहीं डॉट है, ठीक है, ये कामा हो गया। इसके बाद कितना है, मान लो हमने कहा माइनस टू, ये है, इसका आपको पूछेगा, इसका बता दीजिए इसका आंसर क्या आएगा, ठीक है। आंसर अगर हम ऑप्शन दे रहे हैं आपको, ऑप्शन नंबर एक हमने दिया मान लो हंड्रेड, ऑप्शन नंबर बी हमने दिया एक सौ बीस, ऑप्शन नंबर हमने दे दिया एक सौ इक्कीस, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमने दे दिया एक सौ तीस। तो इसमें आंसर क्या आएगा यही आपको बताना है, ठीक है, राउंड में। तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं ये देखना है, इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा देख लो। यहाँ पर देखिए जो माइनस लगा है, माइनस का मतलब क्या होता है कि हम दशमलव के बाद वाली चीज़ को पूरी तरीके से इग्नोर कर देंगे, यानी इसके बाद की चीज़ को हमें इग्नोर कर देना है, ठीक है। माइनस जब लगा रहेगा तब। अब इसके बाद देखो बचा क्या हमारे सामने, 120 बचा है। अब इसका मतलब ये आंसर थोड़ी ना हो जाएगा कि 120 हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। लोग यही गलती करके चले जाते हैं।
ये माइनस का मतलब क्या है कि हमें दो डिजिट इसके दशमलव, ये जो दशमलव लगा था, दशमलव के इस साइड वाले की दो डिजिट हमें कम करना है, दो दो डिजिट को क्या कर देना है, जीरो कर देना है, ठीक है। यानी दशमलव के लेफ्ट साइड के दो डिजिट को क्या कर देना है, जीरो कर देना है। तो जीरो करने का ऐसा नहीं है कि बीस को इग्नोर कर दो, ऐसे देखो 120 के पास में सबसे नज़दीक कौन आ रहा है, 100, ठीक है, 100, और इसके जस्ट दूरी पे कौन है, 200। तो जो सबसे नज़दीक वाला होगा उसी को लेंगे। जैसे 120 है ना, इसकी जस्ट पास में कौन है बताओ, 100 है, तो 100 ही इसका क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया। और दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, दूसरा क्वेश्चन लेते हैं तब और अच्छे से समझ में आएगा। चलिए, जैसे हमने लिखा राउंड, इसके बाद यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं एक सौ दो दशमलव दो सौ उनसठ कामा, यहाँ पर दशमलव है, कामा दो, ठीक है, ठीक है दोस्तों। अब हमें करना है इसी को राउंड, इसी को क्या करना है, राउंड करना है। मैंने क्या लिखा है, एक सौ दो दशमलव दो सौ उनसठ कामा दो। यहाँ पे अब माइनस हम लोगों ने नहीं लगाया, यहाँ पर माइनस पिछले वाले में ये माइनस लगा था, इस बार माइनस नहीं लगाया है, तो क्या होगा, ठीक है, आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। चलिए इसको देखते हैं कि इसका आंसर क्या आता है। अब देखो, पहले इसके पहले वाले में माइनस लगा था, यहाँ पे माइनस नहीं लगा, तो हम क्या करेंगे, अब दशमलव के बाद चलेंगे राइट साइड में हम लोग इसको क्या करने हैं, राउंड करने हैं। जब पॉजिटिव साइन रहती है टू अगर सिर्फ लिखा है, इसका मतलब इसके दशमलव के राइट साइड वाले को हमें क्या करना है, राउंड करना है। लेकिन कितने डिजिट जीरो करने हैं, दो डिजिट को गायब करना है, ठीक है, मतलब दो डिजिट तक इसको हमें राउंड करना है। जैसे ये 102 तो अपने स्थान पे बना रहेगा ऐसे ही, ठीक है। दशमलव के बाद हमें दो डिजिट लेना है, राइट साइड में से दो डिजिट लेना है। इसका मतलब है कि हमें दो सौ उनसठ को क्या करना है, राउंड करना है। दो सौ उनसठ को राउंड करने के लिए बता दो कि इसको हम लोग जब राउंड करेंगे तो क्या होगा। दो सौ उनसठ बताइए 260 के सबसे करीब है कि बताइए कि 200 के करीब है, ठीक है, 260 के करीब है कि 200 के दो दो सौ पचास के करीब है, सॉरी यहाँ पे दो सौ पचास होगा, ठीक है, यहाँ पर आएगा दो सौ पचास। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि दो सौ उनसठ जो है वो सबसे पास में है किसके, दो सौ साठ के है। तो दशमलव के बाद क्या करोगे, दो सौ साठ लिख दो और इस जीरो को इग्नोर कर दो, बचा क्या हमारा आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ दो दस दो दशमलव छब्बीस, ठीक है। वैसे भी हम लोग करते हैं, इस एक बार इसको राउंड करते, नाइन को राउंड ऑफ करोगे तो एक रुपये बन जाएगा, एक इसमें आके जुड़ जाएगा तो छः हो जाएगा। ऐसे भी कर सकते हैं, क्योंकि हमें दो डिजिट रखना है, दशमलव के बाद कितने डिजिट मेंटेन करने हैं, दो डिजिट, ठीक है। तो ये ध्यान देना है, पॉजिटिव साइन में क्या करना है, दशमलव के बाद हमें दो डिजिट रखना है, उसके बाद की चीज़ों को जीरो करना है, ठीक है। तो ये हो गया। और एक आध क्वेश्चन इसका हम लोग ले लेते हैं राउंड वाले का। चलिए देखिए, मान लीजिए हम और क्वेश्चन लेते हैं कि 140 ले लें, ठीक है, ऐसे लिख लो, यहाँ लिखते हैं 140 दशमलव, ये दशमलव है बीच में, एक सौ चालीस दशमलव बाईस छः सौ पचहत्तर कामा दो, इसको राउंड ऑफ करना है, ठीक है। तो इसको राउंड ऑफ करने का मतलब क्या है, ये क्या आप समझ रहे हैं कि हम दशमलव जीरो यहाँ पर लगा, इसके बाद हमें कितने डिजिट रखने हैं, चूंकि यहाँ पर कामा के बाद क्या है, दो है, माइनस नहीं लगा है इसके साथ, यानी इसके बाद हमें सिर्फ दो डिजिट रखना है, बाकी सबको करना है जीरो। चालीस तो एक सौ चालीस अपने स्थान पे बसा, अपने स्थान पे बना रहेगा। तो सॉल्यूशन में क्या होगा, एक सौ चालीस तो अपने स्थान पे रहेगा ही रहेगा, दशमलव के बाद हमें सिर्फ दो डिजिट मेंटेन करनी है। ये दो डिजिट मेंटेन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसे देखिए कि बताइए, अब ये जो बाईस, ये बाईस हज़ार छः सौ पचहत्तर है, यहाँ पर इसको राउंड ऑफ करने के लिए क्या करेंगे, चूँकि हमें ये तीन डिजिट को एकदम गायब कर देना है, एकदम जीरो कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बताओ कि क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये बताइए कि तेईस सौ, ये तेईस हज़ार ऐसे कर लो, तेईस हज़ार इसके सबसे पास में कौन है, क्या तेईस हज़ार है इसके सबसे पास में कि बीस हज़ार है, ठीक है। इसके सबसे पास में, इन पूरे डिजिट के पास में सबसे नज़दीक में बताइए तेईस हज़ार है कि बीस हज़ार है। तो हम लोग देखते हैं कि सबसे पास में कौन है, तेईस हज़ार है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, तेईस हज़ार लिख दो, और ये तीन जीरो को चूँकि हमें माइनस करना है, हटा देना है, दो ही डिजिट रखना है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ चालीस दशमलव तेईस हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है।
शायद आप लोग समझ गए होंगे कि नेगेटिव रहेगा तो क्या करना है, दशमलव के जस्ट लेफ्ट साइड चलेंगे और दशमलव के लेफ्ट साइड में कितने डिजिट के लिए बोला है, अगर मान लो तीन लिखा रहता माइनस तीन तो तीन डिजिट तक हम लोग राउंड ऑफ करते। अब एक और ले लेते हैं, माइनस का और भी करवा देते हैं जिससे आपको कन्फ्यूज़न हो जाए दूर। चलिए देखिए, हमने कहा इक्वल टू है, राउंड है, ब्रैकेट में आपको दे दिया, ये पूछा गया क्वेश्चन तेरह सौ अट्ठानवे, ठीक है, तेरह सौ अट्ठानवे दशमलव अड़तीस कामा माइनस दो, ये है इसका फार्मूला, आपको पता हो गया है कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे। इसका आंसर क्या आएगा, तो आंसर हमें लगता है सबको पता चल गया होगा। इसका आंसर आएगा कितना, तो हम लोग जानते हैं चौदह सौ आएगा। लेकिन यहाँ पर ये बात समझना है कि दशमलव के बाद की चीज़ों को हमें इग्नोर कर देना है, चूँकि माइनस का पॉजिटिव यहाँ पे साइन लगा है। माइनस साइन का मतलब ये दशमलव के बाद हम इस साइड चलेंगे, इस साइड इस साइड कितने लोगों को हमें जीरो बना देना है, दो लोगों को, तो दो लोग तो यही दिख रहे हैं। तो बताइए तेरह सौ अट्ठानवे जो है इसको राउंड ऑफ करेंगे, इसके सबसे पास में कौन है, तो चौदह सौ है, ठीक है। कि सबसे पास में कौन आ रहा है, क्या तेरह सौ आ रहा है क्या नहीं, सबसे पास में है चौदह सौ, तो आंसर क्या हो जाएगा, चौदह सौ हो जाएगा, ठीक है ना। ये हो गया। लास्ट एक और हम कॉन्सेप्ट बता देते हैं मॉड का, जो कि पूछा जाता है। बाकी शॉर्टकट की दोस्तों स्पेशल एक क्लास हम लगा देंगे, शॉर्टकट की बता देंगे, ठीक है। चलिए देखिए, अगर इक्वल टू लिखा है मॉड, ठीक है, इक्वल टू लिखा है मॉड एम ओ डी, ब्रैकेट में आपको दे रखा है एक सौ पैंतालीस कामा बारह, ठीक है। इसका आंसर क्या आएगा, मॉड का मतलब है मॉडुलो यानी रिमाइंडर निकालना है। मॉड का मतलब मॉडुलो यानी रिमाइंडर। इसको सॉल्व जब करेंगे हम लोग तो क्या होगा ये बताइए, 145 में हम लोग भाग देंगे, 12 का भाग देना है, ठीक है। बारह बारह में एक सौ होता है चौवालीस, ठीक है, बारह बारह में एक सौ चौवालीस। यहाँ रिमाइंडर कितना बच रहा है, तो एक बच रहा है, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है। इसका हम भागफल नहीं लेते हैं, हमें हमें रिमाइंडर लेना है, तो आंसर क्या आएगा हमारा, एक, ठीक है ना। मॉड का मतलब यही है मॉडुलो, ठीक है। ये पॉजिटिव साइन का था, एक नेगेटिव साइन का देख लीजिए कि नेगेटिव साइन होगा तो कैसे करेंगे।
अगर मान लीजिए यहाँ मॉड दिया है आपको, ठीक है, ब्रैकेट में दे दिया पैंतालीस कामा माइनस सात। अब ये माइनस लगने का मतलब है हमें नेगेटिव फिगर लानी है, आंसर हमारा क्या आना चाहिए, नेगेटिव। सात में हमें भाग देना है, माइनस सात में माइनस सात का भाग देना है किसमें, पैंतालीस में। तो हमें सात का पहाड़ा या सात का टेबल इतनी बार पढ़ना है जो इससे ज़्यादा हो तभी तो माइनस में आएगी। तो सात सत्ते उनचास, फोर्टी नाइन आएगा, ठीक है। अब इसको लेस करेंगे तो क्या होगा, लेस जैसे ही करते हैं तो माइनस चार आएगा आंसर हमारा, ठीक है। यहाँ पे माइनस आ जाएगी तो माइनस चार हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। कब माइनस वाली अगर स्थिति होती है तो हम लोग ज़्यादा बार टेबल को काउंट करते हैं, लेकिन इसके पहले वाला जो था एक सौ पैंतालीस में कम बार किए थे, यानी रिमाइंडर निकालना था तो हम लोग बारह बारह में एक सौ चौवालीस देखिए, उसके ऊपर की वैल्यू को हम लोगों ने इग्नोर किया था, है ना। तो ये हो गया हमारा मॉड फंक्शन। तो यह मॉड से भी इस तरीके से क्वेश्चन बनता है, ठीक है। काफ़ी लंबा वीडियो हो गया दोस्तों, और उम्मीद करते हैं आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे दोस्तों तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करें, अपने मित्रों में अपने दोस्तों में भी इसको जो है रिकमेंड करें कि नहीं यहाँ पे चीज़ें जेन्युइन है, अच्छा है, तो उनको भी पसंद आए, वो भी उनकी लायक चीज़ें होंगी तो वो ज़रूर देखेंगे, है ना, सब्सक्राइब भी करेंगे। तो ये आपका एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है दोस्तों कि आपको इस तरह की कंटेंट चाहिए, वीडियोस चाहिए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक भी जाते जाते करते जाइए, जिससे एक मोटिवेशन मिलता है, ठीक है दोस्तों। और नेक्स्ट वीडियोस में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें और भी हम देंगे, और अभी भी इसमें कुछ चीज़ें बची हुई हैं जो कि हम जब शॉर्टकट की बताएंगे तो उसमें बता देंगे, है ना। यही सारी चीज़ें पूछता है बार बार और कुछ ज़्यादा चीज़ नहीं पूछा जाता, ठीक है दोस्तों। Thank you सभी को।